नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के MD Classes के यूट्यूब चैनल में। तो पल पल की चीज़ें आप सभी को मिल रही हैं, बहुत छोटे छोटे वीडियोज को हम लोग बहुत अच्छे अच्छे तरीके कॉन्सेप्ट आप सभी के सामने समझा रहे हैं। तो पहले दिन एक क्वेश्चन पूछा गया था रोमन संख्याओं के बारे में, तो हमने इसलिए वीडियो नहीं बनाया था कि हमने सोचा हो सकता है एक आध दिन क्वेश्चन पूछा गया हो, अब शायद ऐसा क्वेश्चन ना पूछा जाए। लेकिन एक दिन और ये क्वेश्चन रिपीट हुआ तो हमें लगा यार ये वीडियो बनानी बहुत जरूरी है। जब हमने बहुत सारी वीडियोज़ देखी तो ये समझ में आया कि ऐसा कॉन्सेप्ट समझाया जा रहा है जो बच्चों को शायद ना समझ में आए। तो रोमन संख्या हमने अपने बचपन की किताबों में तो पढ़ी है, लेकिन अभी उसको कैसे पढ़ा जाए, उसमें आगे किस तरीके से वर्क किया जाए, वो हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो, लेकिन उससे पहले जिन बच्चों ने सब्सक्राइब नहीं कर रखा जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकॉन पे क्लिक करिएगा ताकि आपको आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। और जबरदस्त तरीके से एनालिसिस हम लोग कर रहे हैं। चार तारीख से फिर से हो रहा है पेपर स्टार्ट, और हम वहाँ पर अब देखेंगे एक बजे, छः बजे और नौ बजे की एनालिसिस सारी की सारी आप बच्चों को पता ही है। तो जरूर स्टार्ट करेंगे और समझते हैं क्या है क्या नहीं, वो पूरा कंप्लीट कॉन्सेप्ट के साथ समझते हैं। सबसे पहले जो आप सभी को पता होगा वो ये चीज़ पता होगी कि अगर आप यूनिट आप यहाँ पर रोमन संख्याएं पढ़ रहे हो तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए क्या है, समझना मेरी बात को। कहीं भी अगर एक लिखा होता तो उसको हम लोग क्या पढ़ते हैं, इस तरीके से एक पढ़ते हैं, यानी एक को रोमन संख्या में वन लिखते हैं। फिर पांच को लिखते हैं इस तरीके से, दस को लिखते हैं इस तरीके से। ये तो सिंपल है, ये तो हर बच्चा इतना दूर का जानता है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं होती। दिक्कत होती है इन चारों में। अब आपको इस चारों को याद कैसे करना वो समझना, इन चारों को समझना कैसे, ये बताओ। क्या आप सभी के घर में एल सी डी है? क्या है एल सी डी है? और आपके शहर में क्या डी एम रहते हैं? क्या रहते हैं भाई, सीधी सी बात है। आप सभी के घर में एल सी डी और आपके घर में डी एम रहते हैं। तो एल सी डी मतलब बोले तो पचास, सौ और आपके लिए पाँच सौ। क्या हो गया एल सी डी का रेट कहां से कहां तक हमने मान लिया भाई, पचास नहीं होते लेकिन मान लेते हैं कि कहां से कहां तक, पचास, सौ, पाँच सौ, ये एल सी डी होगी। तो एल का हो गया पचास, सी का मतलब हो गया सौ और डी का मतलब हो गया पाँच सौ। डी एम थोड़ा बड़े लेवल पे चले गए तो जो आपके पास आपको पता है डी कितना हो गया, पाँच सौ हो गया, तो एम कितने हो जाएंगे, सीधे उसके डबल हो जाएंगे क्योंकि थोड़े बड़े लेवल पे आ गए हम लोग यहाँ पे, तो ये एक हज़ार हो जाएंगे। तो एम तो आपको सिंपल से याद हो जाएगा, एम बोले तो आपके लिए एक हज़ार हो जाएगा। एम मतलब कह देंगे मैक्सिमम, तो मैक्सिमम क्या हो गया, एक हज़ार हो गया, क्योंकि इसके बाद रोमन संख्याएं बनानी पड़ जाएंगी। तो एम क्या हो गया, मैक्सिमम एक हज़ार हो गया। अब बोलो याद हो गया कि नहीं याद हो गया है? एल सी डी बोले तो पचास, सौ, पाँच सौ। अरे सिंपल सी बात समझ में आ गई कि नहीं समझ में आ गई? तो क्या आप जनता क्वेश्चन करने को तैयार हो जाए? कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं फिर क्वेश्चंस कर लेते हैं ताकि आपको जिंदगी में फिर कभी भूले ना। चलो जरा समझते हैं। देखो हर एक कॉन्सेप्ट को बहुत सिंपल तरीके से समझेंगे, बहुत बेहतरीन तरीके से सारे के सारे कॉन्सेप्ट को समझेंगे और एक चीज यहाँ पे देखेंगे क्या है क्या चीज नहीं है। आप समझिएगा, आई लिखा हो, चाहे एक्स लिखा हो, चाहे सी लिखा हो, चाहे एम लिखा हो, इनको मैक्सिमम थ्री बार ही रिपीट कर सकते हैं, इस बात को याद रखिएगा। इन सभी को, चाहे हमारे पास आई लिखा हो, एक्स लिखा हो, सी लिखा हो, एम लिखा हो। अब एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं।
अगर सिर्फ हमारे पास ये लिखा हो तो क्या इसको हम वन बोलते हैं? अगर हमने इसको दो बार लिख दिया तो क्या हम इसको टू बोल देंगे? और अगर हमने इसको तीन बार लिख दिया तो क्या हम इसको थ्री बोल देंगे? तो अगर हमने इसको चार बार लिख दिया तो क्या इसको चार बोलेंगे? नहीं बोलते ना चार। समझ में आया? तो मैक्सिमम तीन बार रिपीट कर सकते हैं। चार के लिए अगला टर्म आप सभी को पता आई वी होता है, है ना, तो इसको तीन बार रिपीट रिपीट, रिपीट करेंगे, उससे ज्यादा नहीं। एक्स का समझते हैं, एक बार लिखा हमने तो क्या दस बोलेंगे, दो बार लिख दिया तो क्या हम बीस बोलेंगे, तीन बार लिख दिया तो क्या हम इसको तीस बोलेंगे। लेकिन चालीस का मतलब ये नहीं होता कि हम इसको चार बार लिख दें। सी का मतलब होता है सौ, दो सौ और तीन सौ। एम का मतलब आपके हिस्से का हजार, दो हजार और तीन हजार चलता है। तो आई एक्स सी एम, तो ये चीज को हम मैक्सिमम तीन बार रिपीट करते हैं। वी, अगला कॉन्सेप्ट समझा देता हूं मैं आपको, अगले पेज पे समझा देता हूं जो बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है। वी को, एल को और डी को कभी भी रिपीट नहीं करते। ये सारे कॉन्सेप्ट आपको बहुत रेयर जगहों पे मिलेंगे, लेकिन हमने सोचा जब पढ़ा रहे हो तो ऐसा पढ़ाए कि मजा आ जाए। तो V L D never repeat, कभी भी इनको रिपीट नहीं करते। जैसे मतलब कि वी का मतलब पांच होता है ना, वी का मतलब क्या होता है, पांच होता है। तो क्या अगर आप वी को दो बार लिख दोगे तो क्या ये पांच और पांच दस हो जाएगा क्या? नहीं ना होता है, क्योंकि दस के लिए तो ऑलरेडी एक्स बना रखा हुआ है। समझ में आ गया? अच्छा ठीक है, तो ऐसा क्यों होता है? ध्यान देना, पांच वाला ही लिखा हुआ है। जैसे वी एल एंड डी, यहां भी पांच आ रहा है, यहां भी पांच आ रहा है और यहां भी पांच आ रहा है। तो याद रखना, रिपीट नहीं करने वाला भी याद नहीं करना आपको, समझ लेना है। क्या पांच वी, पांच एल और पांच डी, समझ लेना, बात खत्म हो जाएगी। तो इसको रिपीट कभी भी नहीं करते। जैसे एग्जांपल हम अगर एल ले लेते हैं तो एल को क्या बोलते हैं भैया, फिफ्टी बोलते हैं। तो अगर मैंने दो बार एल लिख दिया तो क्या ये सौ हो जाएगा क्या? नहीं, सौ तो फिर गलत हो जाएगा, क्योंकि सौ के लिए तो ऑलरेडी सी बना रखा हुआ है। ठीक है, तो इनको कभी भी रिपीट नहीं करते, इस चीज को याद रखिएगा, गलती मत करिएगा। रिपीट किसको करते हैं? सिर्फ आई एक्स सी एम को रिपीट करते हैं, और जो पांच वाले मामले उनको रिपीट कभी भी नहीं करते, इस चीज को याद रखिएगा। अगले कॉन्सेप्ट पे समझते हैं। जैसे होता क्या है कि हमेशा एक चीज ध्यान रखिएगा कि अगर जैसे मानो हमने पांच लिखा है, ये पांच हो गया, इसके सामने हमने एक लिख दिया, तो अब होगा क्या, इसको हम लोग बोल देते हैं चार। लेकिन अगर यही चीज उलट जाए, पांच लिखा था हमने, इसके इधर साइड में एक लिख दिया, अब इसको बोलते हैं छह। कैसे बोलते हैं और क्यों बोलते हैं, इस कॉन्सेप्ट को जरा समझना। अगर बड़ी वाली संख्या के पहले छोटी वाली संख्या लिखी होगी तो वो माइनस कर लेते हैं, तो ये पांच माइनस एक हो जाएगा। और अगर बड़ी वाली संख्या के आगे छोटी वाली संख्या लिखी हो तो ये चीज क्या हो जाती है, प्लस हो जाती है। पहले लिखे होंगे तो माइनस हो जाएगी और अगर आगे लिखे होंगे तो प्लस हो जाएगी। अरे समझ में आया कि नहीं समझ में आया कॉन्सेप्ट? बहुत आसान से, कुछ खास नहीं समझना। अच्छा ठीक है, जैसे मैंने कहा कि भाई एक चीज ये बताओ कि हमें लिखना है नौ, तो नौ को आपको पता कैसे लिख सकते हो, दस में से एक घटाओगे तभी तो नौ बनेगा। दस का मतलब होता है एक्स, एक घटाना है तो एक को पहले लिख दो, एक घट जाएगा, तो यही क्या हो जाता है, नौ हो जाता है। क्या जनता को बात समझ में आ रही है कि नहीं समझ में आ रही? अरे आ रहा है ना, तो एक बार फिर से समझते हैं। हमने कहा मेरे भाई ग्यारह हमें लिखना है, यानी ग्यारह का आप क्या लिखोगे, दस प्लस एक लिखोगे। क्यों? क्योंकि सिर्फ डायरेक्ट के लिए यही सारी चीजें हैं, इन्हीं सबसे मिला के पूरी रोमन संख्या आपको लिखनी है। तो आपको कैसे लिखना है वो आपको समझना कि आप किस किस तरीके से यूज कर सकते हो, किस तरीके से समझ सकते हो। तो दस प्लस एक क्या लिखोगे, दस प्लस एक लिखोगे, दस और एक जोड़ना है तो उधर लिख दो। छोटी वाली संख्या पहले तो माइनस और छोटी वाली संख्या बाद तो प्लस। क्या सारी जनता के बात बिल्कुल अच्छे तरीके से समझ में आया कि नहीं समझ में आया? क्या इस बात इस बात में किसी बालक बालिका को कोई भी परेशानी? अरे हाँ या ना। एक नया कॉन्सेप्ट आपको मैं बताता हूं समझना। जैसे मान लो अगर मैंने कभी मैं रोमन संख्या लिखता हूं तो ऐसे लिखता हूं ना, लेकिन मान लो मैंने खुदा ना खास्ता सिर्फ ऐसे लिख दिया, या खुदा ना खास्ता मैंने सिर्फ ऐसे लिख दिया, तो समझना अगर कभी भी रोमन संख्याओं के ऊपर बार लगा दे, है ना, अगर हमने कभी भी रोमन संख्याओं के ऊपर बार लगा दिया तो वो एक हजार गुना बढ़ जाती है, यानी एक हजार टाइम्स उनका रोमन संख्या हो जाती है। एज एग्जाम्पल मैंने लिखा पांच के ऊपर बार, तो ये एक्चुअली में पांच गुणा एक हजार बोले तो ये पांच हजार हो गया। समझ गए कि एक हजार के ऊपर संख्याएं कैसे लिखी जाती है। मैंने एज एग्जाम्पल कहा एम के ऊपर बार, तो यानी ये आपका एम कितना होता है, एक हजार होता है। एक हजार गुणा भी ये क्या हो जाएगा, एक हजार हो जाएगा। बोले तो भैया एक दो तीन चार पाँच छः। कॉन्सेप्ट समझ में आया कि नहीं आया? तो अगर कभी भी लगा दिया आपने बार तो मामला हो जाएगा गड़बड़। और बोलो बात हो गया क्लियर कि नहीं क्लियर हो गया? अरे हाँ या ना, सबको समझ में आ रहा है? क्या किसी बालक बालिका को कोई परेशानी की सर जी अभी तक नहीं समझ में आया? सब समझ में आया? अभी जब संख्या बनाना सिखाओगे तो कहोगे बस वाह, इतना ही बोल के बस रह जाओगे, मजा आ जाएगा, इतना तगड़ा समझेंगे कॉन्सेप्ट। और जरा कुछ समझते हैं। मैं आप सभी के सामने संख्याएं रखता हूं और आप लोग बोलते रहना कि सर जी इसका क्या आएगा, इसका क्या आएगा, इसका क्या आएगा। मैंने कहा बीस, बताना कितना आएगा। मैंने कहा तीस, सोच के बताना कितना आएगा। मैंने कहा चालीस, सोच के बताना, सिर्फ सबको सोच सोच के बताना कि कितना आएगा। मैंने कहा साठ, सोच के बताना। मैंने कहा सत्तर, मैंने कहा अस्सी, मैंने कहा नब्बे, क्योंकि आपको भाई पचास का भी पता है, सौ का पता है, एल सी डी तो पता ही कि नहीं पता, पचास सौ पांच सौ, अरे हाँ या ना। मैंने कहा दो सौ, मैंने कहा चार सौ, मैंने कहा छह सौ और मैंने कहा नौ सौ। अगर आपने इतनी संख्या लिखनी जान गई ना तो फिर समझ लो कि मामला उड़ा दोगे भाई पूरा का पूरा। अरे पक्का है कि नहीं पक्का जनता? है पक्का? आओ जरा समझते हैं। भैया बीस बोले तो दस प्लस दस, तो दस प्लस दस हो गया कि नहीं हो गया बीस। तीस बोले तो दस प्लस दस प्लस दस, तीन बार सिर्फ रिपीट कर सकते हैं। किसको? आई एक्स सी एम को।
चालीस होता है जब पचास में से दस घटाते हैं तभी तो चालीस होता है, और पचास को बोलते हैं एल, और उसमें से दस घटा रहे हैं इसका मतलब एक्स घटा रहे हैं, तो क्या ये एक्सएल हो जाएगा? हम पीछे कर रहे हैं है ना, तो क्या ये एल एक्सएल हो गया? अच्छा ठीक है। साठ मतलब होता है पचास प्लस दस, पचास को लिखते हैं दादा एल और इसको लिखते हैं दस। क्या आप बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं जनता को? अरे मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा दादा? आ रहा है ना। सत्तर को क्या बोलेंगे? एल एक्स बोलेंगे, एक बार और कर दो। अस्सी को क्या बोलेंगे? एक बार और कर दो, क्योंकि भाई X I X C M को तो रिपीट कर ही सकते हैं ना, कोई दिक्कत ही नहीं है। नब्बे को क्या बोलेंगे? सौ में से जब दस घटाएंगे तो नब्बे बोलेंगे, और सौ का मतलब होता है आप सभी को पता है सी, दस घटाएंगे तो मतलब ये कर देंगे। दो सौ को क्या बोलेंगे? जब सौ में सौ सौ में क्या जोड़ोगे? सौ और जोड़ोगे तभी तो दो सौ होगा भाई। जब सौ में सौ और जोड़ोगे तभी तो दो सौ होगा, सिंपल से। चार सौ में क्या, जब सौ में आप और जोड़ोगे तभी तो आपका ये हो जाएगा। तो सौ में जब सौ और जोड़ो, सौ कितना होता है भाई? सी होता है, सी और सी जोड़ दो। तीन सौ होता तो क्या कर देते? सी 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 कर देता अगर तीन सौ होता। चार सौ मतलब पांच सौ में से सौ घटा दो तो पांच सौ को बोलते हैं डी, और सौ घटा दे इसका मतलब सी। छह सौ मतलब पांच सौ में सौ जोड़ दो तो डी, और सौ जोड़ दो मतलब उधर कर दो। और नौ सौ मतलब हजार में से सौ घटा दो, हजार को बोलते हैं एम, और सौ घटाने की बात कर रहा मतलब कि सी। बताओ जनता क्या कुछ कठिन लगा क्या? घटाने की बात कर रहा, जोड़ने की बात कर रहा, गुणा की बात कर रहा, भाग की बात कर रहा, हर चीज आप सभी जनता ने निकाल के रखी हुई है, कोई परेशानी है ही नहीं। कहाँ है परेशानी भाई? इतना बड़ा रोमन जो कॉन्सेप्ट थोड़ी कि बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाएगी। अब शुरू करते हैं तहलका, ठीक है। अब समझते हैं क्या है क्या नहीं। वीडियो को दो तीन बार जरूर देख लेना ताकि भूलो ना, और पेपर में दो नंबर ऐसे जेब में छुपा के लेकर आओ, कहो भैया अब तो दो नंबर हमारे फिक्स है, है ना। चलो आओ समझते जरा, जो मैंने फोटोज लगाई थी थंबनेल में वही वाला क्वेश्चन ले लेते हैं, छह सौ निन्यानवे। अब बताओ छह सौ निन्यानवे कैसे लिखोगे? क्या ऐसे तो लिखोगे छह सौ और निन्यानवे मतलब नब्बे प्लस नौ, अरे हाँ या ना। अब छह सौ मतलब पाँच सौ प्लस सौ, पाँच सौ का मतलब क्या होता है डी, और सौ जोड़ना है तो जोड़ना मतलब सी इधर। नब्बे मतलब क्या होता है सौ में से दस घटाना है तो सौ को क्या बोलते हैं आपको पता है सी, और दस घटाना है इसका मतलब दस घटा लो। नौ को क्या बोलते हैं सभी को पता है। क्या सारी जनता को समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अरे कहोगे सर जी अब जान ही ले लोगे क्या, इतना आसानी से समझा दिया, हमने जिंदगी में नहीं सोचा था इतना आसानी से भी हो सकता है। आए अरे पक्का है क्या जनता? आए एक क्वेश्चन दे करोगे? आए चलो समझते एक क्वेश्चन और समझाते जरा, देखते हैं। जो बोल दो नंबर आप लोग, है ना, कमेंट बॉक्स में खुद ही नंबर बोलना, खुद ही सॉल्व करना। एक छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं, आठ सौ पचपन। चलो बताओ, सोचो जरा था, वीडियो को पॉज करो, इन numbers के थ्रू सॉल्व करने की कोशिश करो कि आ रहा है कि नहीं आ रहा है। बहुत शानदार। आठ सौ पचपन मतलब होता है आठ सौ प्लस पचास और प्लस पाँच, यही तो होता है। आठ सौ मतलब पाँच सौ में तीन सौ जोड़ो तो पाँच सौ का मतलब होता है डी, और तीन सौ जोड़ना यानी सी जोड़ना, क्योंकि सी को तीन बार लिख सकते हैं, आई सी एम एक्स को तीन बार लिख सकते हैं, पता है कि नहीं पता चल गया, ठीक है। आते जरा समझते हैं। प्लस पचास, तो पचास का मतलब क्या होता है, सीधे पचास को आपको पता है एल लिख देते हैं, और पाँच का मतलब सीधे वी लिख देते हैं।
D C C L V. क्या सारी बात बच्चों को समझ में आ गई कि नहीं समझ में आ गई? अरे हाँ या ना जनता, आ गई। तो एक क्वेश्चन खत्म करते हैं, इसके बाद समझते हैं। आप मुझे बताना, आप सभी के लिए होमवर्क है। अगर वाकई मजा आया होगा ना तो वीडियो को इतना लाइक कर देना, इतना लाइक कर देना कि एजुकेशनल इंडस्ट्री में हम लोग रिमार्क बढ़ा दे कि ज़बरदस्त तरीके से लाइक करना, शेयर कर डालना जितना कर पाना, ठीक है। एक एग्जाम आपको मैं एक लास्ट क्वेश्चन देता हूँ जिसका आप लोग घर पे बैठ के सोल्यूशन बताओगे कि इसको हम रोमन में क्या लिखेंगे। मैं हर बच्चे का कमेंट देखूंगा कि क्या लिखेंगे हम इसको रोमन में, ठीक है। चलो तो thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए। I think आप सभी को रोमन संख्याओं का जो डर है वो वाकई खत्म हो चुका होगा और इतना आसानी से हमने समझाने की कोशिश करी है वो आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। नहीं समझ में आता तो वीडियो को दोबारा रिपीट करिए, तिबारा रिपीट करिए, जितनी बार हो पाए रिपीट करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। यार रोमन से क्यों ही परेशान होते जब सत्यम सर जी यहाँ खड़े हुए हैं। Okay, thank you so much guys, तब तक के लिए चलते हैं, bye bye, good night, take care, thank you so much.